राम राम सा खमा घणी, स्वागत है आप सभी का LEHAR CLASSES पर। सपने होंगे सच। साथियों, राजस्थान BSTC एक्सप्रेस 2020 जिसका आज हम सातवां Model paper सॉल्व करने जा रहे हैं। याद रखना साथियों, परेशानियों से जो परेशानियां होती हैं, उन परेशानियों से जो अनुभव और सीख मिलती है ना, वो इस सीख इस दुनिया का कोई भी स्कूल नहीं सिखा सकता। हमारे सामने भी कुछ परेशानी आई, लेकिन हमने उनसे सीखा, उनसे अनुभव मिला कि आगे से क्या करना है, उन लोगों की संगति नहीं करनी है जो क्या करे, हमें विपदा में डाले, परेशानियों में डाले, और हमें अपने हिसाब से खुद का काम खुद ही करना पड़ेगा। कोई भी हमारी हेल्प नहीं करता, सब अपने काम से मतलब रखने हैं, याद रखना, ठीक है। तो साथियों, आप कितनी भी चाहे परेशानी आए, लेकिन हम क्या है, वापस फतेह कर चुके हैं परेशानियों से। तो आज हमारी सातवां Model paper हल करने वाले हैं, जिसके अंतर्गत आज हम शिक्षण अभिरुचि के 25 क्वेश्चनों को करेंगे। तो फटाफट से आप आंसर देंगे। छात्रों के अंदर जो अधिकारिता अधिगम है उसको प्रभावित करने वाला मुख्य कारक कौन सा है? विशिष्ट प्रकार के अधिगम के प्रति उसकी अभिक्षमता है, वो छात्रों के अधिगम को प्रभावित करता है, अधिकारिता का अधिगम। तो यहाँ से जिसने भी डी आंसर बताया है वो राइट हो जाएंगे। साथियों, पूरे जोश, जुनून और मोटिवेशन के साथ क्लास लेनी है, नहीं तो भले ही लेना ही मत, अभी भी आप जा सकते हैं, क्योंकि साथियों हमें कुछ यहाँ से सीख के जाना है, सिर्फ टाइम पास नहीं करना है, कुछ सीखना है। सीखने की लगन होनी चाहिए, जुनून होना चाहिए। ध्यान रखिएगा, एक पेज और पेन लेके बैठिएगा, लास्ट में कमेंट करना आपके कितने प्रश्न राइट होते हैं। एक अध्यापक को सहायक शिक्षण सामग्री का प्रयोग करना चाहिए। साथियों, टीचर को कब अपनी सहायक शिक्षण सामग्री का प्रयोग करना चाहिए? शिक्षण को रुचिकर बनाने के लिए वो सहायक सामग्री का प्रयोग करेगा। दृश्य अनुभव प्रदान करने हेतु, शिक्षण को प्रभावी बनाने हेतु, अध्यापक का कार्यभार कम करने हेतु उसको सहायक शिक्षण सामग्री का प्रयोग करना चाहिए। बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा साथियों। शिक्षण प्रभावी होना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन जब शिक्षण रुचिकर होगा तो वो प्रभावी अपने आप बनेगा। आप जो पढ़ा रहे हो उसमें बच्चों की रुचि है, मतलब वो प्रभावी, यानी कि कह सकते हैं दो राइट हो रहे हैं, यहाँ से ज्यादा दो राइट हो रहे हैं, लेकिन सबसे ज्यादा हम राइट मानेंगे वो ए को मानेंगे कि यहाँ से ए वाला क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो जिस भी भाई भाई ने ए बताया वो क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। अब चलेंगे क्वेश्चन नंबर तीसरा क्या करा है, प्राथमिक स्तर पर शिक्षण की सर्वोत्तम विधि कौन सी है? बताएंगे साथियों, जो प्राथमिक स्तर पर शिक्षण की सर्वोत्तम विधि है वो सर्वोत्तम विधि कौन सी है? जो प्राथमिक स्तर का जो होता है, जहां पे आप शिक्षक बनने वाले प्राथमिक स्तर पर, तो वहां पे आप शिक्षण की इनमें से किस विधि का प्रयोग करो तो वो सबसे ज्यादा उत्तम होगी। आप ऐसी कौन सी विधि अपनाओ जिससे बच्चे भी सीख सके, बच्चे भी सीख सके और क्या हो, मनोरंजन भी हो, उनको समझ में भी आए और वो विधि उपयुक्त है। खेल विधि राइट हो जाएगा। यहां से जो भी भाई बहन बी बता रहे हैं, बी वाले क्या हो जाएंगे, बी वाले राइट हो जाएंगे साथियों। प्राथमिक स्तर पर कहते हैं ना, खेल खेल में शिक्षा, यानी कि खेल के साथ शिक्षा, वहां से आपको क्या मिलेगा, ज्ञान मिलेगा, सीखने को मिलेगा। तो इस प्रकार पढ़ाओ कि उनको लग रहा हो क्या हो रहा हो, एक खेल हो रहा हो। प्राथमिक स्तर पर शिक्षण की जो सर्वोत्तम विधि है वो कौन सी है, खेल विधि है। जिन भी भाई बहनों ने यहाँ पे बी बताया वो क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार, शिक्षण की प्रकृति है। साथियों शिक्षण है वो किस प्रकार की है, शिक्षण की प्रकृति क्या है, इसकी प्रवृत्ति क्या है। वैज्ञानिक है वो शिक्षण को क्या मानते हैं, वैज्ञानिक है जो मनोवैज्ञानिक है वो शिक्षण को क्या मानते हैं। साथियों फटाफट से करेंगे, इसके लिए आपको फटाफट से आंसर देना है। जो जुड़ चुके बहुत ही अच्छी बात है, जो नहीं जुड़े वो भी बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि साथियों आपकी किस्मत है वो खुद नहीं लिखी जाती है, आप खुद लिख रहे हो, लिखी हुई नहीं है। आप ही जितनी मेहनत करोगे उतना ही मिलने वाला है, ठीक है। तो यूं नहीं है कि जो सो रहे हैं उनको सक्सेस मिल जाएगी। नहीं भाई, नहीं मिलेगी। जहां जो आया है, जो पढ़ रहा है, जो मेहनत कर रहा है, वही सक्सेस होने वाला है। तो हमें दूसरों की परवाह नहीं करनी है, खुद पे ध्यान देना है, खुद को मजबूत बनाना है, कल से आज बेहतर बनाना है। साथियों शिक्षण क्या है? शिक्षण साथियों कला और विज्ञान। जिस प्रकार हमने पढ़ा था कि संप्रेषण भी क्या था, संप्रेषण भी कला और विज्ञान था, उसी प्रकार एक शिक्षण है, दूसरों को पढ़ाना, यह भी क्या है, कला और विज्ञान है। तो चौथे के अंदर सी जिसने भी बताया वो सी वाले भाई बहन क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच आपको क्या कह रहा है, सभी स्तरों के लिए अध्यापक की एक महत्वपूर्ण योग्यता कौन सी है? साथियों अध्यापक चाहे किसी भी स्तर का हो, लेकिन उसके अंदर एक योग्यता है, उसके अंदर एक योग्यता महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है। अगर वो योग्यता उसके अंदर नहीं है तो वो शिक्षक किसी काम का नहीं, अध्यापक कहलाने के लायक नहीं है। तो वह योग्यता कौन सी है जो सभी शिक्षकों के अंदर होनी, अध्यापक के अंदर होनी महत्वपूर्ण है, चाहे वो पहली से पांचवी क्लास तक पढ़ाए, पांचवी से टेंथ पढ़ाए, ट्वेल्थ तक पढ़ाए, या फिर लेक्चरार हो, कुछ भी हो, अध्यापक है तो उसके अंदर वो योग्यता तो होनी ही चाहिए। तो ऐसी कौन सी योग्यता है जो एक अध्यापक के लिए जरूरी है? साथियों यहां से क्या हो जाएगा राइट, विषय ज्ञान। बिल्कुल अध्यापक है तो कम से कम उसको उसके विषय का ज्ञान तो होना जरूरी है। क्या विषय ज्ञान होना बहुत ही जरूरी है। तो यहां से जिसने भी बी आंसर बताया वो क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। हम चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, पूरे जोश जुनून और मोटिवेशन के साथ साथियों आंसर देना है। क्वेश्चन यहाँ पे है, ऑप्शन नीचे से होंगे। यानी एक अध्यापक अपने कार्य को नकारता है और कक्षा में शिक्षण से बचना चाहता है तो उसका कारण क्या है? साथियों एक अध्यापक है वो क्या करते हैं, मैं नहीं पढ़ाऊंगा, वो मना कर देता है कि मैं नहीं पढ़ाऊंगा, और क्या करता है वो कक्षा में जाने से बचना चाहता है कि यार कहीं पढ़ाना ना पड़ जाए, ऐसा वो करता है। उसको पढ़ाना पसंद नहीं है और वो अध्यापक है तो उसके अंदर ऐसी कौन सी कमी है जिसके कारण वो ऐसा कर रहा है, किस चीज का अभाव है? पढ़ाने से क्या कर रहा है, पढ़ाने से मना कर रहा है, पढ़ाने से क्या कर रहा है, पढ़ाने से मना कर रहा है कोई अध्यापक, तो उसका कारण क्या हो सकता है, वो कारण आपको बताना है। उसके अंदर नैतिक मूल्यों का अभाव है, शिक्षण अभी क्षमता का अभाव है कि वो पढ़ा नहीं सकता इसलिए वो पढ़ा रहा है, नहीं पढ़ा पा रहा है, कार्य करने की क्षमता का अभाव है, वो काम नहीं कर सकता इसलिए नहीं पढ़ा पा रहा है, या फिर साथियों व्यावसायिक नैतिकता का अभाव है। बिल्कुल व्यावसायिक प्रतिबद्धता या व्यावसायिक नैतिकता हमारा जो एक टॉपिक था उसके अंदर हमने पढ़ा था कि शिक्षक को अपने व्यवसाय के प्रति क्या होनी चाहिए, रुचि होनी चाहिए, उसके प्रति निष्ठा होनी चाहिए। लेकिन अगर ये पढ़ा नहीं पा रहा, इसका व्यवसाय है वो क्या है, शिक्षण कार्य करवाना, और ये शिक्षण कार्य नहीं करवा रहा है तो इसके व्यावसायिक नैतिकता का क्या है, अभाव है। तो यहाँ से जिस भी भाई बहन ने डी आंसर बताया वो राइट हो जाएगा। बिल्कुल इसी प्रकार राइट आंसर बनाते रहिए और अपने कदमों को मंजिल की ओर दिन प्रतिदिन बढ़ाते रहिए। एक अध्यापक में नेतृत्व क्षमता होनी चाहिए। साथियों एक अध्यापक के अंदर कैसी नेतृत्व क्षमता होनी चाहिए? नेतृत्व यानी कि एक नेता के रूप में अध्यापक को हम मानते हैं, लेकिन किस काम हेतु, किस काम के लिए अध्यापक को नेता के रूप में रहना चाहिए वो आप बताएंगे। किस प्रकार सही से बताएंगे, एकदम चारों ऑप्शन पढ़ के फिर बताना है कि एक अध्यापक में नेतृत्व क्षमता है वो क्यों आवश्यक है। कक्षा में समस्याओं का समाधान करने के लिए, विद्यार्थियों के नियंत्रण हेतु, योजना क्रियान्वयन हेतु, शिक्षण को गति देने हेतु। साथियों बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा यहां से, सातवें के अंदर राइट क्या हो जाएगा? कक्षा में समस्या समाधान करेगा, विद्यार्थियों का नियंत्रण करेगा, योजनाओं का क्रियान्वयन करेगा, या फिर शिक्षण को गति देगा। बिल्कुल एक अध्यापक में नेतृत्व क्षमता इसलिए आवश्यक है, देखिएगा जब वो कक्षा की समस्याओं का समाधान कर लेगा, विद्यार्थियों को नियंत्रण में रखेगा और जो उसकी योजना है वो तो उसके पहले से इसमें किसी प्रकार की आवश्यकता नहीं, लेकिन ये जब दो वो कर देगा तो क्या करेगा, शिक्षण की गति अपने आप बन जाएगी, क्लास के अंदर डिस्टर्ब नहीं बनेगा। यानी कि साथियों क्या होगा, नेतृत्व क्षमता क्यों आवश्यक है एक अध्यापक के अंदर, शिक्षण को गति देने हेतु। तो यहां से जिस भी भाई बहन ने डी आंसर बताया वो क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। संप्रेषण का अर्थ है, साथियों संप्रेषण का अर्थ क्या होता है, हमने पढ़ा था, एक पूरी क्लास थी संप्रेषण, पहला ही टॉपिक था आपका संप्रेषण, शिक्षण अभिरुचि पढ़ी तब पहला टॉपिक था संप्रेषण। तो भाइयों बताएंगे संप्रेषण का अर्थ क्या होता है, अनुभव साझा करना, ज्ञान का संरक्षण करना, संप्रत्यय बनाना, बताना, विचारों और भावनाओं की साझेदारी करना। संप्रेषण का अर्थ क्या हो जाएगा, अनुभव साझा करना, ज्ञान का संरक्षण, संप्रत्यय बताना और विचारों और भावनाओं की साझेदारी करना। राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, फटाफट से बताएंगे। बिल्कुल साथियों, विचारों और भावनाओं की साझेदारी करना क्या कहलाता है, विचारों और भावनाओं की साझेदारी करना ही संप्रेषण कहलाता है। हम जो बात बता रहे हैं, हमारी जो विचार और भावना है वो अगले वाले को समझ में आ रही है, अगले वाले की भावना और विचार हमें समझ में आ रहे हैं, तो इसे क्या कहेंगे, संप्रेषण कहेंगे। अब चलते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर क्या हो जाएगा, नाइन्थ क्या कह रहा है, संप्रेषण का मुख्य सिद्धांत है। साथियों अगर स्पीड थोड़ी ज्यादा हो तो भी बता दीजिएगा, मेरे हिसाब से स्पीड बहुत ही कह सकते हैं मीडियम की है, ना ज्यादा है ना कम है, अच्छे से आपको समझ में आ रहा होगा, क्योंकि साथियों समय आपको भी पढ़ना है, हमें भी पढ़ना है और क्लासेज आपके लिए बढ़ा दी गई है तो आपको पढ़ने का टाइम थोड़ा कम हुआ होगा, तो उसको आपको मैनेज भी करना है, तो इसलिए आपको अपनी सेल्फ स्टडी भी जारी रखनी है। तो क्लास का टाइम हम ज़्यादा नहीं रखेंगे, जो हमारे पच्चीस क्वेश्चन है उसको और भी पच्चीस मिनट के अंदर ही कंप्लीट, तीस मिनट से पहले पहले कंप्लीट करने की कोशिश रहेगी। संप्रेषण का मुख्य सिद्धांत क्या है, स्पष्टता होनी चाहिए संप्रेषण में, उपयुक्तता होनी चाहिए, प्रतिकूलता होनी चाहिए, लचीलापन होना चाहिए। साथियों प्रतिकूलता तो क्यों होनी चाहिए बताओ, स्पष्टता, उपयुक्तता या लचीलापन। संप्रेषण का मुख्य सिद्धांत क्या हो जाएगा, संप्रेषण स्पष्ट होना चाहिए, उसके अंदर स्पष्टता होनी चाहिए ताकि सामने वाले को क्या हो, समझ में आ सके। तो संप्रेषण का जो साथियों मुख्य सिद्धांत है वो मुख्य सिद्धांत क्या है, स्पष्टता। तो यहां से जिस भी भाई भाई ने क्या ए आंसर बताया है वो क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन आपसे क्या कह रहा है, एक अध्यापक का मुख्य कार्य है। साथियों एक अध्यापक होता है, उस अध्यापक का मुख्य काम क्या होता है, अध्यापक का मुख्य कार्य क्या होता है, अध्यापक स्कूल में बैठ के क्या करता है, उसको किस लिए वहां पे बिठाया जाता है अध्यापक को एक विद्यालय के अंदर, ठीक है। उसका देखिए अब आप कहोगे पढ़ाने के लिए बिठाया जाता है, मुख्य कार्य क्या होता है, पढ़ाना के पीछे उसका मकसद क्या है वो बताएंगे आप। विद्यालय का बजट बनाना, शिक्षण अधिगम सिर्फ पढ़ाना, विद्यार्थियों को मार्गदर्शन करना, संस्थागत कार्य। बताओ भाई ऑफिस में काम करने के लिए बिठाया जाता है क्या? साथियों क्वेश्चन नंबर दस के अंदर सी जो भी बता रहे हैं वो राइट हो जाएंगे।
विद्यार्थियों के देखिए शिक्षण अधिगम के साथ साथ उसका शिक्षण अधिगम तो एक अध्यापक का काम है ही, इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन इसके साथ साथ उसको विद्यार्थियों का क्या मार्गदर्शन भी करना चाहिए। मार्गदर्शन के अंदर ही आपका पढ़ाई आ जाएगी। तो यहाँ से भाई जो बी बता रहे हैं वो भी राइट है और सी बता रहे हैं वो भी राइट है, लेकिन ज़्यादा सही हम सी को मानेंगे तो जो भी सी बता रहे हैं वो तीन नंबर लेके जाएंगे। कितने? तीन नंबर लेके जाएंगे। तो ध्यान रखना एक अध्यापक का मुख्य कार्य विद्यार्थियों को मार्गदर्शन और शिक्षण कार्य होता है। अब चलते हैं आगे। सृजनशील व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन सा गुण रखते हैं? एक ऑप्शन यहां से देख लेते हैं, निडर और साहसी का। जो साथियों सृजनशील व्यक्ति है उनमें कौन सा गुण होता है? डी के अंदर है निडर और साहसी। बताएंगे यहां से पढ़ के राइट आंसर कौन सा हो जाएगा। यहाँ पे है निडर और साहसी। साथियों जो सृजनशील व्यक्ति होते हैं उनमें निम्न में से कौन सा गुण होता है? वो निर्णय लेने में स्वतंत्र होते हैं, जिज्ञासु होते हैं, जानने की इच्छा होती है जिससे वो सृजनशील बन जाते हैं, किसी भी चीज के बारे में ज्ञान प्राप्त कर करके, या फिर वो अपने विचारों पर दृढ़ होते हैं, या फिर वो निडर और साहसी होते हैं, इसलिए उनको सृजनशील कहा गया। साथियों सृजनशील व्यक्ति है, उसका दिन प्रतिदिन सृजन हो रहा है, उसका विकास हो रहा है, वो नई नई चीजें सीख रहा है। मतलब क्या है, जिज्ञासु है, उसकी जानने की इच्छा है, उसके जानने की इच्छा है, जिसलिए वो नई नई चीजों के बारे में क्या कर पा रहा है, जान पा रहा है। तो यहां से बी आंसर वाले क्या हो जाएंगे, बी वाले राइट हो जाएंगे। जिस भी भाई बहन ने बी बताया वो क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। सृजनशील व्यक्ति का सबसे मुख्य गुण होता है वो जिज्ञासा होती है, जिज्ञासु होना चाहिए वो। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है, अधिगम की प्रकृति दिखाई देती है। साथियों जो अधिगम है, इस अधिगम की प्रकृति आपको कहां पे दिखाई देगी? जो आप पढ़ा रहे हो, जो आप पढ़ा रहे हो कैसा पढ़ा रहे हो, उसका रिजल्ट है कैसा पढ़ा रहे हो वो आपको कब मिलेगा, आपके पढ़ाया हुआ कितना काम आया बच्चों के कितना नहीं आया वो आपको कब पता चलता है? जब बच्चे रटते हैं तब। प्रक्रिया और उत्पाद में, यानी कि आप जब पढ़ा रहे हो तब, और जो उत्पाद यानी कि जो आपका रिजल्ट बन रहा है, प्रोडक्ट बन रहा है उसके अंदर, केवल उत्पाद के अंदर, केवल प्रक्रिया में। बताएंगे साथियों अधिगम की प्रकृति है वो आपको कहां पर दिखाई देगी, अच्छे से बताना है, राइट बताना है। अधिगम की प्रकृति है वो आपको कहां पर दिखाई देगी, रटने में, प्रक्रिया और उत्पाद में, केवल उत्पाद में, केवल प्रक्रिया में। साथियों क्वेश्चन नंबर बारह के अंदर क्या राइट हो जाएगा, बी राइट हो जाएगा। आप जब पढ़ाते हो तब भी आप कैसा पढ़ा रहे हो बच्चों को देख के समझ में आ जाता होगा आपको, और जो आपका रिजल्ट रहता है वहां भी आपको पता चल जाएगा कि आपका अधिगम कैसा रहा है। तो यहां से जिस भी भाई बहन ने, राजस्थानी वीर ने, वीरांगना ने क्या बी आंसर बताया वो क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। ठीक है, अमेजन होता है ना, अमेजन, अमेजन फ्लिपकार्ट, जहां से आप अमेजन पे ऑर्डर करते हो, इस अमेजन को, अमेजन का इंग्लिश वर्ड है, इसका हिंदी में मीनिंग क्या होता है मेरे को बताएंगे। ठीक है, अमेजन का हिंदी में मीनिंग क्या होता है, इंग्लिश है भाई तो काम का है। देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या है, उत्तरदायित्व की भावना का प्रारंभिक पाठ बालक ग्रहण करता है। साथियों जो उत्तरदायित्व है, जिम्मेदारी है, इसकी भावना का प्रारंभिक पाठ, सबसे पहले जिम्मेदारी लेना है वो बालक कहां से सीखता है बताएंगे। सबसे पहले देखिएगा एक बार प्रश्न में यहाँ पे लिख देता हूं कि उत्तरदायित्व भावना का विकास है वो कहां से होता है। एक बालक के अंदर साथियों सबसे पहले उत्तरदायित्व भावना का विकास कहां से होता है। सबसे पहले एक बालक है वो जिम्मेदार कहां से बनना शुरू होता है, उसके ऊपर जिम्मेदारी है, वो जिम्मेदारी कहां से शुरू हो जाती है।
घर से, विद्यालय से, समाज से या स्वयं से। साथियों, एक छोटा बालक बन के सोचिएगा कि आप जिम्मेदार बनना आपको कब समझ में आया कि मैं अब जिम्मेदार, मेरे को इस चीज का ध्यान रखना है, नहीं रखना है। साथियों, घर से ही एक बालक है वो जिम्मेदार बनना शुरू हो जाता है, घर से ही उसका जिम्मेदारी का पार्ट है वो क्या हो जाता है, शुरू हो जाता है। यहाँ पे ए आंसर बताया वो क्या हो जाएंगे, राइट। कुछ लोग कह रहे हैं समझ में नहीं आया कि जिम्मेदार घर से कैसे बनते हैं। साथियों देखिएगा, मान लिया सपोज दैट क्या है, एक लोटे के अंदर दूध है, एक लोटे के अंदर दूध है, आपके मम्मी जी है वो कहीं पे बाहर काम करने जाते हैं तो आपको क्या कहते हैं, बेटा इस दूध का ध्यान रखना बिल्ली ना आ जाए। वो आपको यहाँ पे जिम्मेदारी देके जा रहे हैं कि इस दूध की अब रक्षा किसको करनी है, सुरक्षा किसको करनी है, इस दूध का ध्यान किससे रखना है, बिल्ली से किसको रखना, आपको। यानी कि यहाँ पे आपको एक जिम्मेदारी दी है। तो इस प्रकार ये छोटी जिम्मेदारी, अब आपको ये कौन सी जिम्मेदारी साथियों, बालक के लिए ये जिम्मेदारी एक प्रकार की जिम्मेदारी है। आज आप विकसित हो चुके हो इसलिए आपके लिए बाएं हाथ का खेल है, लेकिन बालक के लिए क्या होती है, एक जिम्मेदारी होती है। तो ये जिम्मेदारी है उसका विकास, उसके उसका पार्ट है वो घर से ही शुरू हो जाता है। विद्यार्थियों में नैतिकता के विकास के लिए आवश्यक है। साथियों, विद्यार्थियों के अंदर जो नैतिक गुण है ना, उन नैतिक गुणों के विकास के लिए क्या आवश्यक है बताएंगे साथियों। नैतिक गुणों के विकास के लिए क्या आवश्यक है? पारिवारिक माहौल अच्छा होना चाहिए, धार्मिक व्याख्यान, धर्म के आधार पर लेक्चर चुनो तभी नैतिक गुण विकास होंगे जाएंगे, नैतिक गुणों का विकास होगा। ईश्वर में आस्था है तो नैतिक गुणों का विकास होगा। अच्छे बुरे के अंदर आपको फर्क कर पा रहे हो तो आप नैतिक रूप से परिपक्व हो। बताओ साथियों, नैतिकता का मतलब क्या होता है? जो नीति है वो नीति कैसी है सामने वाले की, उसका आपको पता करना चाहिए कि वो अच्छा है वो बुरा है, उसके मन में क्या चल रहा है, क्या द्वंद्व हो रहा है। तो अच्छे बुरे का अंतर महसूस कर पा रहे हो आप, ठीक है। यही क्या है, सबसे पहले आपके अंदर आपको नैतिक गुणों का विकास करना है ना, तो सबसे पहले आपको अच्छे बुरे के अंदर अंतर का अंतर करना आना हो चाहिए। सबसे फर्स्ट स्टेज ये हो जाएगी। सबसे पहले आपको अगर इन दोनों के बीच अच्छे और बुरे के बीच अंतर करना आ रहा है तो आप नैतिक गुणों का विकास कर सकते हो। नैतिक गुणों के विकास के लिए क्या है, आवश्यक चीज है। तो यहां से डी आंसर जिस भी भाई बहन ने बताया है वो क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर चौदह में डी आ जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह के अंदर, वहां पे क्या आने वाला भाई, स्वयं की रुचि निर्भर करती है। साथियों आपकी रुचि किसमें है ये किस बात पर निर्भर करेगी? आपकी रुचि है वो किस बात के अंदर है, आप क्या करना चाहते हैं, आपकी रुचि है वो किसको पता होती है कि मेरी रुचि इस चीज में है। आपकी रुचि है वो किसको पता होती है? आपके माता पिता को आपकी रुचि पता होती है, आपके समाज पर आपकी रुचि निर्भर होती है कि जो समाज में हो रहा है उसके अकॉर्डिंग आपकी रुचि होगी, आपके मित्रों के अनुसार आपकी रुचि पता होती है, या फिर आपकी खुद के आधार पर आप अपनी रुचि का चयन करते हैं कि हाँ मेरी रुचि क्या है, आप खुद को ही पता होता है, आपके खुद के ऊपर ही निर्भर करती है। क्या हो जाएगा साथियों, यहां से जिसके भी डी के अलावा आंसर आ रहा है ना भाई, आप अभी तक बहुत पीछे हो, बहुत पीछे हो। डिक्रीज इंक्रीज समझ लीजिएगा इन दो आंकड़ों को, एक ये वाला होता है, एक ये वाला होता है, ऊपर जाता है एक नीचे आता है। आप जो डी नहीं बता रहे वो नीचे आ रहे हो, क्यों साथियों? आपकी खुद की रुचि का आपके माता पिता को कैसे पता होगा?
खुद की रुचि, हाँ पता आप बताओ कि मेरी इसमें रुचि, आप फेसबुक पे लिख देते हो मेरी ड्राइविंग के अंदर रुचि है, बिल्कुल वो बात है, लेकिन वो डिपेंड किस पे करती है, रुचि बनी किस पर, सबसे पहले किसको पता चला, वो निर्भर किस पे है, उसका आधार क्या है, आप खुद हो, आपकी रुचि का आधार आप खुद हो। तो यहां से डी ही राइट होगा, ओनली फॉर क्या, डी राइट होगा। तो जिस भी भाई बहन ने डी बताया वो बहुत बहुत अच्छे, आपका इसी प्रकार मेहनत करते रहिए, मंजिल एक दिन अवश्य मिलेगी। जब कोई व्यक्ति अप्रासंगिक प्रश्न पूछता है तो आप क्या करेंगे? साथियों कोई बालक है या फिर कोई व्यक्ति वो आपको अप्रासंगिक प्रश्न पूछता है जो प्रश्न नहीं पूछना चाहिए, ऐसा प्रश्न पूछता है जो प्रश्न नहीं पूछना चाहिए, हो सकता है उससे आप अपमानित हो रहे हैं या फिर आप क्या हो रहे हैं, आपको शर्म महसूस हो रही है, ऐसा कुछ निंदनीय प्रश्न है जो आपसे वो पूछता है तो आप क्या करेंगे? आप उसका उपहास करेंगे, उसको उसकी गलती का आभास करेंगे, उसकी अवहेलना करेंगे, या फिर ऐसा प्रश्न पूछने के लिए उसको और कोई अवसर नहीं देंगे। साथियों देखिएगा, अवसर कोई किसी को नहीं देता है, अवसर हम अपना खुद निर्धारित करते हैं। आज ही हमारे पास एक अवसर है, इस अवसर पर हम जितनी मेहनत करेंगे, ये अब ये मेहनत है, ये कहते हैं ना कर्म, ये कर्म यानी कार्य ही है, ठीक है, ये ललाट वाला कर्म नहीं है, ये कर्म यानी कार्य ही है। आप जैसे कर्म करोगे वैसा ही आपको फल मिलने वाला है। आज आप जितनी मेहनत कर रहे हो ये आपको अवसर है एक प्रकार का, ठीक है, ये क्या एक प्रकार का अवसर है। इस अवसर को आप अब किस रूप में बदल रहे हो वो आपके ऊपर निर्भर करता है। तो अवसर तो भाई कोई किसी को नहीं देता, सब कुछ अपना खुद का ढूंढते हैं, लेकिन आपको क्या करना, कुछ ऐसा करना है उसको उसकी गलती का आभास होना चाहिए ताकि वो भविष्य में ऐसी गलती ना करे। अगर कोई अप्रासंगिक प्रश्न पूछता है तो क्या करेंगे, उसको उसकी गलती का एहसास कराएंगे। तो यहां से बी वाले भाई बहन क्या हो जाएंगे, बी वाले भाई बहन बिल्कुल राइट हो जाएंगे। अब चलेंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह आपसे क्या कह रहा है, यदि आपको व्यवसाय चयन के लिए स्वतंत्रता दी जाए तो आप सर्वोच्च प्राथमिकता देंगे। आप एग्जाम तो दे रहे हैं Bstc का और फिर आपको चार प्रकार की नौकरियां दी जा रही है। एक आपको चिकित्सा के बारे में, चिकित्सा के फील्ड में दी जा रही है, बैंक अधिकारी के रूप में, शिक्षण के रूप में और कानून के रूप में वकील बनाया जा रहा है या फिर जज बनाया जा रहा है। तो आप क्या बनना पसंद करेंगे? अब भाई कोई कहेगा मैं डॉक्टर बनूंगा, कोई कहेगा मैं बैंक में बैठूंगा, एसी के अंदर बैठा रहूंगा पूरे दिन। साथियों आप क्या कर रहे हो, आपका जो अभी व्यवसाय क्या है, आप अभी किस चीज के बारे में प्रयत्न कर रहे हो, किस चीज के बारे में सपने देख रहे हो, उसके आधार पर आंसर देना है, क्योंकि तीन नंबर लाना है। सच्चाई भले ही उजागर मत करना लेकिन आंसर राइट करना। तो आप किसको सर्वोच्च प्राथमिकता देंगे? शिक्षण को सर्वोच्च प्राथमिकता देंगे। क्योंकि मैंने आपको पूछा था आप ये चीज क्यों करना चाहते हैं, ये चीज आप क्यों करना चाहते हैं, तो आपने क्या कहा, हमारी शिक्षण के अंदर क्या है, रुचि है। तो अब शिक्षण में रुचि है तो आप बैंक अधिकारी कैसे बन सकते हो, आपको शिक्षण कार्य ही करना होगा। तो यहां से सी आंसर वाले क्या हो जाएंगे, सी आंसर वाले भाई बहन बिल्कुल राइट हो जाएंगे। अब चलेंगे क्वेश्चन नंबर अठारह क्या कह रहा है, एक ऑप्शन क्या है, बालक द्वारा संतुलित व्यवहार प्रदर्शित करना। साथियों सामाजिक परिपक्वता का अर्थ क्या होता है बताएंगे। डी वाला मैं ऑप्शन लिख देता हूं कि बालक है ये है कोई बालक, ये बालक क्या करता है अगर संतुलित व्यवहार प्रदर्शित करता है। चौथे ऑप्शन के अंदर आपको ये दे रखा है कि बालक द्वारा संतुलित व्यवहार प्रदर्शित करना। बताएंगे राइट कौन सा हो जाएगा। सामाजिक परिपक्वता आपको पढ़ाया था। सामाजिक परिपक्वता का अर्थ क्या होता है? बालक का फल की भांति पकना, एक जो फ्रूट होता है वो किस प्रकार पकता है उसी प्रकार पकना। बालक में विवेक का विकास होना, बालक में सामाजिक कुशलताओं, हमारे समाज की जितनी भी कुशलता है उन सब कुशलताओं का स्किल्स डेवलप होनी, उसको कहेंगे हम सामाजिक विकास। के सामाजिक रूप से समाज के अंदर हर प्रकार से हर चीज की जानकारी होना, समाज में विकसित होना, सजग होना, उसको कहेंगे हम सामाजिक परिपक्वता। या फिर आपको चौथा ऑप्शन दिया हुआ है संतुलित व्यवहार। साथियों यहाँ से जो भी भाई बहन सी आंसर बता रहे वो क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। बालक में सामाजिक कुशलताओं का विकास होना ही क्या है, सामाजिक परिपक्वता है। तो यहाँ से जिसने भी सी आंसर बताया वो क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। अठारह क्वेश्चन हो चुके हैं मेरे हिसाब से आपका स्कोर बोर्ड अच्छा चल रहा होगा। अभी आपके स्कोर बोर्ड के बारे में बातें करेंगे ओनली फॉर छह क्वेश्चन करके। सामाजिक बुराइयों को दूर करने के लिए आप साथियों समाज के अंदर जो बुराइयां हैं उन बुराइयों को आपको दूर करना है, ठीक है। आप चाहते हैं कि समाज की आप बुराइयों को दूर कर दे तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? सामाजिक बुराइयों को दूर करने के लिए आप क्या करेंगे? जन चेतना जागृत करेंगे, लोगों को जगाएंगे कि भाई ऐसा ऐसा, उनको अवेयर करेंगे, उनको उस चीज की जानकारी देंगे कि आप ये मत करो, या फिर आप प्रतिज्ञा कर लेंगे कि मैं सामाजिक बुराइयां हैं उनको दूर करूंगा, संकल्प ले लेंगे, या फिर आप कुछ नहीं करेंगे, मेरा क्या जाता है भाई समाज में बुराइयां हैं तो मैं मेरे अंदर की बुराइयां देखूंगा। नहीं साथियों, आप एक शिक्षक हो और शिक्षक सिर्फ विद्यालय से नहीं बल्कि विद्यालय से संबंधित और असंबंधित सभी से क्या रखे, संबंध रखे, और समाज भी उसका क्या है, उत्तरदायित्व है। तो समाज के अंदर आपको बुराइयां हैं तो दूर तो करनी पड़ेगी, या ये तो गलत हो जाएगा। पोस्टर द्वारा जागृति लाएंगे, आप पोस्टर चिपकाएंगे और सबको बताएंगे कि जागरूक बनो, जागरूक बनो। साथियों पोस्टर हाँ अच्छी बात है, लेकिन इससे अच्छा एक आपको विकल्प मिला है, जन चेतना जागृत करेंगे, लोगों को समझाएंगे, उनके अंदर चेतना विकसित करेंगे, लोगों को क्या करेंगे, जागृत करेंगे। यानी कि उन्नीसवें क्वेश्चन के अंदर जिसने भी ए आंसर बताया वो क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। और हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की ओर। ज्ञानार्जन करने के लिए शिक्षक को होना चाहिए, ज्ञानार्जन करने के लिए शिक्षक को होना चाहिए। ए के अंदर लिखा हुआ था प्रयत्नशील, ए में लिखा हुआ था प्रयत्नशील। क्वेश्चन था ज्ञानार्जन करना है, शिक्षक को क्या करना है, ज्ञानार्जन के लिए, ज्ञानार्जन के लिए शिक्षक को कैसा होना चाहिए, ज्ञानार्जन के लिए शिक्षक को कैसा होना चाहिए, शिक्षक को, ठीक है, ज्ञानार्जन के लिए शिक्षक का व्यवहार है ना वो कैसा होना चाहिए ये बता दीजिए आप। ज्ञानार्जन के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए? ए में था प्रयत्नशील, प्रयत्न करने से कुछ नहीं होता है, उसको पाना ही होगा। साथियों देखिएगा, शिक्षक प्रयत्नशील होना चाहिए, सजग, पुस्तक संग्रह करता हो या निश्चेष्ट हो। साथियों सजगता एक टॉपिक था, जहां आपको मिल रहा है जो आपका टॉपिक, वहां पे थोड़ा सा ध्यान रखना कि हो सकता है यही आंसर हो। साथियों एक शिक्षक को क्या करना है, ज्ञान अर्जित करने रहना है। और ज्ञान कैसे अर्जित करते रहोगे? जब आप जागरूक बनोगे, समाज में क्या हो रहा है, आसपास में क्या हो रहा है, उन चीजों की जानकारी रखोगे तभी तो ज्ञान अर्जित होगा। जानकारी रखोगे यानी कि आप सजग रहोगे, जागरूक रहोगे, तभी आपको ज्ञान अर्जित होगा। तो यहां से जिस भी भाई बहन ने बी आंसर बताया वो क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। बी बी वाले गलत है, बी वाले राइट हो जाएंगे। तो डबल बार बी टाइप कर रहे हैं वो गलत है भाई, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर के साथ भी टाइप कीजिएगा, वो आपका राइट हो जाएगा। संप्रेषण व शिक्षा में सुनने की महत्वपूर्ण भूमिका है, ये कथन है। साथियों, जो संप्रेषण है, एक तो संप्रेषण जो आप बोलते हैं और एक शिक्षा जो आपको मैं पढ़ा रहा हूं, इन दोनों के अंदर आपका सुनना बहुत ही जरूरी है। क्या ये कथन सही है या गलत है? सही है, कह नहीं सकते, संभवतः सही है। बताएंगे साथियों, जो संप्रेषण है, हम किसी से बातें करते हैं और हम जो पढ़ते हैं, जो हम मतलब शिक्षा मैं आपको पढ़ा रहा हूं, अब आप यहाँ पे आवाज बंद कर दो फिर देखो, ठीक है, उनको देखो, यानी कि क्या वास्तव में संप्रेषण और शिक्षा के अंदर सुनना जरूरी है, सुनने की महत्वपूर्ण भूमिका है। बिना सुने आप क्या संप्रेषण कर सकते हो, बिना सुने किसी से बातें कर सकते हो, बिना सुने पढ़ तो सकते हो, लेकिन क्या किसी से शिक्षा ग्रहण कर सकते हो? कोई आपको आगे पढ़ा रहा है, वो सिर्फ लिख रहा है, बोल नहीं रहा है, आप सुन नहीं रहे, वो बोल रहा है, आप नहीं सुन रहे, तो क्या आप शिक्षा ग्रहण कर सकते हो? वो आसान रहेगा या कठिन रहेगा? आप कहेंगे कठिन रहेगा। तो साथियों, सुनने की क्या है, सुनने की महत्वपूर्ण भूमिका है, यानी कि यहाँ पे सही कथन कहा गया, ये क्या है, बिल्कुल सही है। बी वाले भाई बहन क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की ओर। एक उत्तम नेता के गुणों के विकास के लिए सबसे प्रमुख साधन क्या है? साथियों, माध्यम बताना है। उत्तम नेता है, उत्तम नेता के अंदर कैसे गुणों का विकास करना है, उत्तम गुणों का विकास करना है, यानी कि उत्तम नेता के गुणों के विकास के लिए सबसे प्रमुख उपयुक्त माध्यम क्या है? आपको क्या है, गुणों का, सभी गुणों का विकास करना है। देखिए, अब उत्तम गुण नेता क्या होगा, जो समाज के अंदर अच्छे से रह सके, समाज में उसकी इज्जत हो, वो सभी को हैंडल कर सके, अपने अनुयायियों का क्या करे, भला करे, उनके हित की भावना सोचे, वही तो एक नेता के उत्तम गुण होते हैं ना भाई। हाँ, तो देखिएगा, एक उत्तम नेता के गुण आप विकसित कहां से कर सकते हैं, कहां से आप एक उत्तम नेता बनना सीख सकते हैं, वो बताना है। यूं नहीं कि स्कूल में जाके नेतागिरी करो, लेकिन सही बात है कि नेता के गुण है वो स्कूल से ही हम क्या कर सकते हैं, स्कूल से ही शुरू कर सकते हैं। लेकिन भाई अब आपकी तो स्कूली शिक्षा क्या हो चुकी है, स्कूली शिक्षा आपकी तो क्या हो चुकी है, पूरी हो चुकी है। स्कूली शिक्षा के आपके 12 साल पूरे हो चुके हैं भाई, बहुत बहुत बधाई आपको, ठीक है। किसी के ज़्यादा भी होंगे, लेकिन 12 साल तो भाई जो अभी फर्स्ट है, फ्रेशर है, उनके तो हो चुके हैं। साथियों, एक नेता के उत्तम गुणों का विकास आप स्कूल से ही कर सकते हो। कैसे? क्लास के अंदर मॉनिटर होता है क्या, वो नेता नहीं होता है, क्लास का नेता होता है। आप खेल खेलती हो तो एक कोई आपका हेड होता है ना, वो कहता है तू इसके साथ खेलेगा, तू इसके साथ खेलेगा, वो खेल के नियम नियम बताता है। यानी कि आप हर जगह क्या है, दो चार लोगों के अंदर क्या बन जाते हो, उन सबको हैंडल करना सीख जाते हो। यानी कि एक नेता के उत्तम गुणों का विकास है वो स्कूल से ही शुरू हो जाता है। अब चलेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की ओर। आपके मित्र का पुत्र आपकी कक्षा में पढ़ता है तो उसके प्रति आपका व्यवहार होगा। साथियों, आपके दोस्त का पुत्र है वो आपकी क्लास के अंदर पढ़ता है, आपके मित्र का क्या, आपके मित्र का पुत्र आपकी क्लास में पढ़ता है तो आप उसके प्रति कैसा व्यवहार करेंगे? आप अनुशासित तरीके से उसके प्रति व्यवहार करेंगे, पक्षपात करेंगे उसके साथ, सामान्य छात्र की भांति व्यवहार करेंगे, जैसा आप दूसरे छात्रों के साथ व्यवहार करते हैं वैसा ही उसके साथ व्यवहार करेंगे, या फिर एक पुत्र के भांति व्यवहार करेंगे। साथियों, यहां से राइट आंसर क्या हो जाएगा?
सामान्य छात्र की भांति व्यवहार करेंगे, पुत्र की भांति। भाई ये विद्यालय है, आपका खुद का पुत्र पढ़े तो भी क्या करना है, सामान्य भांति व्यवहार करना है, सामान्य छात्र की भांति। तो ये तो आपके दोस्त का पुत्र है, यूं नहीं कि भाई हमारे पुत्र है ऐसा ही मानेंगे और व्यवहार करेंगे। नहीं साथियों, पक्षपात नहीं करना है, सभी को समान अधिकार है शिक्षा का, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं करना है, सामान्य छात्र जैसा क्या करना है, व्यवहार करना है। सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, क्या है क्वेश्चन नंबर चौबीस, शिक्षक का उद्देश्य होना चाहिए। साथियों एक शिक्षक है, उस शिक्षक का उद्देश्य क्या होना चाहिए, शिक्षक का टारगेट क्या होना चाहिए वो बताएंगे। परीक्षा उत्तीर्ण करना, छात्रों का सर्वांगीण विकास करना, व्यवहार में कुशलता लाना, छात्रों में भेदभाव सिखाना, छात्रों को भेदभाव करना सिखाना। बताएंगे साथियों शिक्षक का उद्देश्य क्या होना चाहिए, एक शिक्षक का क्या उद्देश्य होना चाहिए। वो छात्रों की भलाई करता है, छात्रों को समर्पित होता है, उनकी छात्रों का सर्वांगीण विकास करना क्या होना चाहिए, एक शिक्षक का उद्देश्य होना चाहिए। तो यहाँ से बी आंसर जिस भी भाई बहन ने बताया वो क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। उसके बाद लास्ट एंड फाइनल क्वेश्चन है, दो यहाँ रह गए, सहयोगी और विरोधी। शिक्षक और प्राचार्य एक दूसरे के होते हैं। साथियों जो शिक्षक होते हैं और जो क्या प्राचार्य प्रिंसिपल होते हैं वो एक दूसरे के क्या होते हैं, प्रतिद्वंदी होते हैं, मित्र होते हैं, सहयोगी। देखिए मित्र और सहयोगी में फर्क है, ध्यान रखना। प्रतिद्वंदी होते हैं, मित्र होते हैं, सहयोगी होते हैं या फिर विरोधी होते हैं। साथियों प्रिंसिपल और जो टीचर है वो एक दूसरे के क्या होते हैं, सहयोगी होंगे, विरोधी होंगे, मित्र होंगे या प्रतिद्वंदी होंगे। तो भाई बहन यहाँ से जो भी सी बता रहे हैं कि सहयोगी होते हैं, बिल्कुल साथियों आप सच कह रहे हैं, ठीक है। एक प्रकार से क्या होते हैं, प्रिंसिपल और टीचर एक दूसरे के क्या होते हैं, सहयोगी होते हैं। तो यहां से जिस भी भाई बहन ने सी आंसर बताया वो सी आंसर वाले क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। तो फटाफट से कमेंट कीजिएगा आपके कितने प्रश्न राइट हुए हैं, फटाफट से कमेंट कीजिएगा आपके कितने प्रश्न यहां से क्या हुए, राइट हुए हैं, कितने प्रश्न राइट हुए हैं फटाफट से साथियों। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, सिंपल सा पेपर था, 22 प्लस तो राइट होने ही चाहिए हर हालत के अंदर। कितने, 22 प्लस तो साथियों हर हालत के अंदर राइट होने चाहिए, तभी आप क्या कर पाएंगे, अपनी मंजिल के अंदर, अपनी मंजिल में अपना जज्बा दिखा पाएंगे, अपना जोश दिखा पाएंगे, अपना जुनून दिखा पाएंगे। तो साथियों ये थी हमारी आज की क्लास। अब इस क्लास के बारे में थोड़ा कुछ मेरे को बताना क्या है, मोटिवेशन की कमी हो तो भी बता देना। साथियों देखिएगा इस क्लास की स्पीड कैसी थी पहले तो ये बताना, क्या आप टाइम पे उत्तर दे पा रहे थे या फिर उससे पहले मैं आपको आंसर बता दे रहा था, या फिर ये क्लास अच्छी थी, डेली इसी प्रकार से क्लास ली जाए तो बहुत अच्छा रहेगा, ये कमेंट करके जरूर बताना। क्लास कैसी लगी है जरूर बताना, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दीजिए।